देखो ज़्यादा बकचोदी करके यहाँ पे मैं तुम लोगों का टाइम खराब नहीं करने वाला हूँ। अभी हाल ही में यार Poco X6 Pro launch हुआ है इंडिया में। सो यार तुम लोग इतना ज़्यादा कंफ्यूज होगी भाई इन दोनों डिवाइस में से किसको ले, iqoo Neo 7 Pro को लेना चाहिए या फिर Poco X6 Pro को लेना चाहिए फॉर हार्डकोर गेमिंग। एंड दोनों में भाई प्रोसेसर भी अलग अलग देखने को मिलता है, एक में भाई स्नैपड्रैगन देखने को मिलता है, एक में मीडियाटेक देखने को मिलता है। सो यार मैं तुम लोगों को बताने वाला हूँ कि इन दोनों डिवाइस में से किसको लेना चाहिए फॉर हार्डकोर गेमिंग। और ये दोनों डिवाइस में ना माल मसाला भर भर के देखने को मिल जाता है। सबसे पहले बात करते हैं iqoo Neo 7 Pro पे क्या क्या आता है। देखो iqoo Neo 7 Pro पे तो तुम लोगों को पता है जो जो यूज़ करता है और जो यूज़ नहीं करता। मैं यहाँ पे बता देता हूँ iqoo Neo 7 Pro पे ना 8+ Gen 1 हम लोगों को देखने को मिल जाता है और साथ में उस पर एक और प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, इंडिपेंडेंट गेमिंग चिप। ठीक है, अगर मैं इसे प्रोनाउन नहीं हो रहा तो उसे इग्नोर मारो। और ये जो इंडिपेंडेंट गेमिंग चिप है ना ये बहुत ही अच्छे से काम करता है। ऐसा बात नहीं कि काम नहीं करता, कहीं ना कहीं पे स्मूथनेस फील करवाता है। जैसे ही इसमें 120 fps वाला जो मोड आता है ना उस पर तुम लोग जैसे करोगे उस पर पूरा एकदम से स्मूथनेस फील होता है और जायरो वगैरह भी स्मूथ होता है। अब बात करते हैं भाई Poco X6 Pro पे कौन सा हम लोगों को प्रोसेसर देखने को मिलता है। यहाँ पे भाई तुम लोगों को पता होगा इस पे आता है भाई MediaTek Dimensity 8300 ultra chipset आता है और इसमें भाई वाइल्ड बूस्ट गेमिंग 2.0 आता है, जो कि भाई गेमिंग को नेक्स्ट लेवल कर देगा। देखो ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये जस्ट मार्केटिंग चलाने के लिए होता है, इसे फिलहाल इग्नोर मारो। जैसे भाई इंडिपेंडेंट चिप है ना इस तरीके से नहीं है ये जस्ट मार्केटिंग चलाने के लिए। और अगर बैटरी बैकअप का बात करें तो देखो iqoo Neo 7 Pro पे ना बैटरी बैकअप बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाता है, जितना भाई हम लोगों को Poco X6 Pro पे देखने को नहीं मिलता, क्योंकि जो iqoo Neo 7 Pro का जो सॉफ्टवेयर है ना वो बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमाइज है, फन टच OS है उसके अंदर, वो खास करके बैटरी के लिए बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमाइज है। और दोनों डिवाइस में ना ज़्यादा हीटिंग इशू देखने को नहीं मिलता, क्योंकि इनका जो प्रोसेसर है ना वो बैटरी एफिशिएंट है, मतलब कि 4 नैनोमीटर पे बेस है, तो ज़्यादा हीटिंग इशू देखने को नहीं मिलता। और जो iqoo Neo 7 Pro है ना उस पर थोड़ा सा कम देखने को मिल सकता है, because भाई इसमें अलग से चिपसेट दिया है इंडिपेंडेंट वाला, तो वो बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमाइज करता है भाई, तुम लोग यहाँ पे समझ सकते हो। और अपना iqoo Neo 7 Pro है ना TDM पे 90 fps constant देता है, Poco X6 Pro भी TDM पे देता है, TDM पे कोई भी इशू नहीं आने वाला तुम लोगों को 90 fps पे, 90 fps एकदम से कांस्टेंट लेके चलाएगा, कोई भी इशू नहीं आएगा। और जैसे ही भाई तुम लोग क्लासिक मैच खेलने जाओगे ना वहाँ पे iQOO Neo 7 Pro 90 fps constant दे देगा, लेकिन यार Poco X6 Pro वहाँ पे हक देता है पूरा एकदम से 54 fps तक आया था। वहाँ पे iQOO Neo 7 Pro ना 90 fps पूरा एकदम से मेंटेन रखता है, स्मूथनेस भी है। और उस पर कैसे देगा पता है, वहाँ पे तुम लोगों को ना सबसे पहले मॉन्स्टर मोड करना होता है और वहाँ पे FPS boost करने के लिए बहुत कुछ सेटिंग होता है हर उसके गेम बूस्टर पे, वो सब करना पड़ेगा, तब जाके iQOO Neo 7 Pro 90 fps पे चला पाएगा अच्छे से। नहीं तो भाई वो भी थोड़ा थोड़ा हकता है, ठीक है, नहीं तो Poco X6 Pro तो वहाँ पे पूरा हक देता। लेकिन यार दोनों डिवाइस ना यहाँ पे 8 GB के साथ आता है और जो अपना iQOO Neo 7 Pro है ना वो 8 और 128 GB के साथ आता है। Poco X6 Pro यहाँ पे 8 और 256 GB के साथ आता है, जो कि भाई 28,000 के अंदर देखने को मिल जाता है। और जो अपना iQOO Neo 7 Pro है वो 32,000 के अंदर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे भाई तुम लोग समझ सकते हो। बात करते हैं भाई इन दोनों डिवाइस में से कौन सा बेस्ट है for hardcore gaming and competitive. देखो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो अगर भाई तुम लोग iQOO Neo 7 Pro पे जा सकते हो तो बहुत ही अच्छा रहेगा, थोड़ा सा प्राइसिंग ज़्यादा है। अगर भाई तुम लोग को लेना है तो भाई 12 GB वाला लेना एंड 256 GB वाला लेना, ठीक है। यहाँ पे अगर 8 GB वाला ले रहे हो तो इसमें बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकता है। सो यहाँ पे मैं तुम लोग को बता रहा हूँ, अगर भाई तुम्हारा बजट टाइट है, 28,000 से ऊपर नहीं जा रहा या फिर नीचे नहीं जा रहा, तब तो भाई तुम लोग यहाँ पे Poco X6 Pro ले सकते हो। बट यार इसमें ना कस्टम रोम तुम लोग चढ़ा लेना, 90 FPS उतना कांस्टेंट नहीं आएगा, ठीक है। अगर ले रहे हो तो भाई तुम्हारे पास PC ज़रूर होना चाहिए भाई, क्योंकि कस्टम रोम भी इसके लिए आने वाले हैं, क्योंकि इसके लिए भाई कर्नल सोर्स जो है ना फाइनली रिलीज हो गया, तो भाई कस्टम रोम तो इसके लिए भर भर के आएगा। और मेरे हिसाब से मैं अगर बात करूँ तो भाई यहाँ पे iqoo Neo 7 Pro बहुत ही अच्छा रहेगा hardcore gaming and competitive and content creation के लिए, क्योंकि जो Poco X6 Pro है ना वो वहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है और बहुत ही ज़्यादा फ्लक्चुएट हो सकता है। अगर भाई Poco X6 Pro अगर ले रहे हो तो भाई उसका 12 GB वाला लेना कोशिश करके, और उसके लिए तो भाई कस्टम रोम तो आएंगे, उसको चढ़ा लेना तुम लोग। और इस वीडियो पे ना भाई 50 लाइक का टारगेट है, इस वीडियो पे 50 लाइक करवा दो। मैं कभी बोलता नहीं यार, लेकिन करवा देना यार। और बताओ आज का वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो भाई लाइक और सब्सक्राइब कर देना। मिलते कोई वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।